Hello everyone, welcome back to our channel Tune to Food. आज की हमारी रेसिपी है दाल। वैसे तो दाल हम सबके घर में बनती ही है, लेकिन ये कुछ अलग है। ये है पंजाबी Dal Tadka. हमने दाल में क्या ट्विस्ट दिया है, चलिए देखते हैं। तो शुरुआत करते हैं दाल से, क्योंकि हम बना रहे हैं Dal Tadka, तो दाल तो मेन Ingredient है। यहाँ मैंने ली है आधा कप चना दाल और आधा कप तूर दाल। हमें इसे आधे घंटे के लिए भिगा लेना है और उसके बाद इसे हम सीटी लगा के बॉईल कर लेंगे।
और बॉईल करते टाइम इसमें हम सिर्फ नमक डालेंगे, हल्दी और किसी चीज़ का यूज़ नहीं करेंगे।
तो इसके लिए हम लेंगे पैन और उसमें डालेंगे घी, क्योंकि दाल घी के बिना मज़ा नहीं आता है। घी आप अपने हिसाब से डालो, आपको जितना खाने का मन हो। और अब घी गर्म होने देंगे। मैंने चना दाल और तूर दाल को पहले ही उबाल के रख लिया था। इसको उबालते टाइम मैंने सिर्फ नमक डाला है, इसमें हल्दी नहीं है। ये दाल का ओरिजिनल येलो कलर है। शुरुआत करते हैं हम जीरे से, क्योंकि दाल में तो जीरा ही जाता है। साथ ही हम डालते हैं इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी, एक तेज़ पत्ता। और अब बारी है ये हमारे चॉप्ड अनियन, गार्लिक और Green chilli और साथ में है जिंजर। मैंने इसको एक साथ चॉप कर लिया है। इसे हमें रोस्ट करना है गोल्डन होने तक, क्योंकि हमारी दाल का टेस्ट यही ऑनियन और गार्लिक डिसाइड करेंगे। ये ओवर कुक्ड हो गए तो ये टेस्ट ख़राब करेंगे, और ये कम cook रह गए तो भी ये टेस्ट ख़राब करेंगे। इन्हें बहुत सावधानी से गोल्डन करना है। और अब ये cook हो गए हैं, इनमें हम मिलाएंगे हमारे टमाटर। टमाटर के साथ ही इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर, क्योंकि दाल उबालते टाइम हमने हल्दी पाउडर तो डाला नहीं था। और बारी है धनिया पाउडर की। जब हमने टमाटर डाल ही दिया है तो इसे cook करने के लिए नमक भी डाल देते हैं।
पाँच मिनट के लिए ढक दें। फ्लेम को स्लो कर देना है और इसे पकने देना है पाँच मिनट के लिए। ये बात ज़रूर ध्यान रखें, जब भी आप Dal Tadka बनाएं तो हमेशा घी का इस्तेमाल करें। हालांकि तेल का भी इस्तेमाल सब लोग करते ही हैं, लेकिन घी ज़्यादा अच्छा आता है, क्योंकि घी का फ्लेवर जो होता है वो तेल का नहीं होता है। क्योंकि जब खाना ही रोज़ रोज़ एक ही चीज़ है तो उसमें कुछ ना कुछ ट्विस्ट देते रहना चाहिए। तो अब पाँच मिनट हो गए हैं और ये पूरी तरह cook हो गई है। आप देखो ये मैशी हो गए हैं आपस में। अब हम इसमें डालेंगे हमारी उबली हुई दाल, जिसको हमने सिर्फ नमक डाल के उबाला है। ये चना दाल और तूर दाल दोनों ही है। ये येलो दाल हमारे रेड मसाले के साथ आके इसका कलर ही चेंज हो गया, आप देख सकते हो कितनी अच्छी दिख रही है ये। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। अब हम इसे हाई फ्लेम पे उबलने देंगे और इसे ढक देंगे। वैसे तो इसमें चना दाल और तूर दाल दोनों ही है और दोनों के अपने ही बेनिफिट्स हैं। चना दाल मसल्स और बोन दोनों के लिए काफ़ी अच्छी है और ये इम्यूनिटी भी बूस्ट करती है और प्रोटीन तो होता ही है। तो जब बनाना हो दाल तो उसमें चना दाल ज़रूर डाल दें। ये एक तो टेस्ट बढ़ा देता है और हेल्थ तो है ही।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हम फास्ट के लिए रोज़ नवरात्रि स्पेशल recipes अपलोड करते हैं हमारे चैनल पे। मैंने कुछ recipes की लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, आप उसे भी ज़रूर ट्राई करें। पाँच मिनट हो गए हैं और दाल हमारी उबलने लगी है। ये आपके ऊपर है, आपको दाल की कितनी कंसिस्टेंसी चाहिए। तो मैं इस पॉइंट पे दाल को बंद कर रही हूँ। जैसे कि ये Dal Tadka है, दाल तो हमारी हो गई, अब बारी आती है तड़के की। तो तड़के के लिए हमने लिया है तड़का पैन। इस तड़का पैन में हमने डाला है घी। घी गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे जीरा। इसके बाद दो सूखी मिर्च ली है मैंने। Dal Tadka बिना हींग के अधूरी है, तो अब हम डालेंगे हींग और साथ ही कश्मीरी लाल मिर्च इसे कलर देने के लिए। अब हम लगाएंगे इसमें तड़का। तो हमारी दाल रेडी है Serve करने के लिए। अब इसे गर्मा गर्म Serve कर लेंगे। अब हमारी दाल रेडी है, लेकिन दाल का अकेले क्या करेंगे, दाल के साथ तो हमें कुछ चाहिए ना। तो अब हम बनाते हैं जीरा राइस। जीरा राइस के लिए हमेशा की तरह हमें चाहिए एक पैन। इस पैन में हम डालेंगे घी। घी गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे जीरा और थोड़ी सी हींग। अब हम इसमें हमारे लेफ्ट ओवर राइस डाल देंगे।
अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी धनिया पत्ती। धनिया पत्ती ऑप्शनल है, लेकिन ये इसके फ्लेवर को बढ़ा देती है। और वाइट वाइट में ग्रीन ग्रीन आप देख रहे हो कितना अच्छा दिख रहा है। मैंने यहाँ पे रोज़ाना बासमती राइस लिया है, आप कोई सा भी बासमती राइस या ऑर्डिनरी राइस भी ले सकते हो। और इसे बनाने के लिए पहले आप राइस को बॉईल कर लें तब बनाएं। मेरे पास लेफ्ट ओवर राइस पड़ा हुआ था तो मैं उसका जीरा राइस बना रही हूँ। अब बारी है नमक की। नमक डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आप जीरा राइस को ऐसे भी कर्ड के साथ में सर्व कर सकते हो। और अब हमारा जीरा राइस रेडी है, हम इसे सर्व करेंगे।
तो इस तरह हमारी Dal Tadka और जीरा राइस रेडी है। जब रोज़ के खाने से कुछ अलग बनाने का मन करे तो इसे ज़रूर ट्राई करें, रोज़ के खाने से ही। तो इसे एक बार ट्राई ज़रूर करें और लगे हाथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को भी लाइक कर दें और इसे शेयर भी कर दें। हमें कमेंट में लिख के बताएं कि आप अगली रेसिपी कौन सी देखना चाहते हैं। और हमारे बिहाइंड the scenes और वीडियो के शॉर्ट्स देखने के लिए हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।